अब नेक्स्ट एग्जांपल देखो, Sohan purchase goods from Mukesh for rupees six lakh plus IGST eighteen percent. तो सोहन जो कि हमारा बायर है वो दिल्ली में है और जो मुकेश है वो बिहार में है। तो यहाँ पर जो है डिफरेंट स्टेट्स में परचेज हो रही है, यानी ये हमारी इंटर स्टेट ट्रांजेक्शन है। तो इंटर स्टेट ट्रांजेक्शन के ऊपर लगता है आईजीएसटी। तो सोहन ने मुकेश से छह लाख के गुड्स परचेज करें जिसके ऊपर अठारह परसेंट का आईजीएसटी लगाए और यहाँ पर इस परचेज के ऊपर टेन परसेंट का ट्रेड डिस्काउंट मिला है और सोहन ने परचेज के टाइम पर हाफ अमाउंट पे करी है बाय चेक और उस हाफ अमाउंट के ऊपर दो परसेंट का कैश डिस्काउंट मिला है। जितनी पेमेंट करी जाएगी उतनी पेमेंट पर ही कैश डिस्काउंट मिलेगा। तो यहाँ पर सोहन को हाफ अमाउंट के ऊपर दो परसेंट का कैश डिस्काउंट मिला है। तो अब इस क्वेश्चन को हमें थोड़ा सा ध्यान से समझना है। यहाँ पर इस क्वेश्चन के भी अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग तरीके के सॉल्यूशन दे रखे हैं। अभी आपको देखने में लग रहा होगा कि इसका तो सिर्फ एक ही सॉल्यूशन बनेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। तो अगर हम इसके पहले सॉल्यूशन की बात करें कि कुछ बुक्स के अंदर इस तरीके से भी इसका सॉल्यूशन दे रखा है। यहाँ पर देखो ये हमारा वर्किंग नोट है। सबसे पहले लिस्ट प्राइस आएगा छह लाख, उसके बाद ट्रेड डिस्काउंट लेस करेंगे साठ हजार, तो हमारा परचेज प्राइस आ गया पाँच लाख चालीस हजार। सोहन जो है पाँच लाख चालीस हजार से अपने परचेजेस को डेबिट करेगा। वहीं दूसरी तरफ मुकेश जो है पाँच लाख चालीस हजार से अपनी सेल को क्रेडिट करेगा। तो समझ में आ रही है बात। अब अगर इसमें से कैश डिस्काउंट लेस करें तो यहाँ पर देखो साफ साफ बोला गया है हाफ अमाउंट की पेमेंट करी गई है। इसका मतलब है कि सिर्फ हाफ अमाउंट के ऊपर ही कैश डिस्काउंट मिलेगा। जितनी पेमेंट इमीडिएट कर दी जाती है उतनी पेमेंट पर ही हम कैश डिस्काउंट देते हैं। तो यहाँ पर पाँच लाख चालीस हजार का अगर हम हाफ करें तो आएगा दो लाख सत्तर हजार। तो दो लाख सत्तर हजार के ऊपर दो परसेंट का कैश डिस्काउंट मिलेगा। तो दो लाख सत्तर हजार का दो परसेंट हो गया पाँच हजार चार सौ। तो ये हमारा कैश डिस्काउंट की अमाउंट आ गई। सोहन के लिए ये कैश डिस्काउंट उसके इनकम है, तो यहाँ पर इसको काट के इनकम कर लेना। सोहन के लिए तो ये इनकम है, जबकि मुकेश के लिए ये एक्सपेंस है। तो सोहन के लिए इनकम है, इनकम बढ़ रही है तो सोहन इसे क्रेडिट करेगा। तो यहाँ पर हमने कैश डिस्काउंट को लेस कर लिया। कैश डिस्काउंट लेस करने के बाद आ रहा है पाँच लाख चौंतीस हजार छह सौ। तो ये हमारी आफ्टर कैश डिस्काउंट वाली अमाउंट आ गई। अब इसके ऊपर हम अठारह परसेंट का आईजीएसटी लगा देंगे। पाँच लाख चौंतीस हजार छह सौ का अठारह परसेंट करेंगे, कितना आएगा ninety six thousand two twenty eight. ये हमारा आईजीएसटी आ गया। सोहन गुड्स को परचेज कर रहा है तो सोहन परचेज के टाइम पर जो आईजीएसटी पे करेगा वो सोहन का असेट बनेगा। तो यहाँ पर सोहन इस आईजीएसटी को डेबिट करेगा, तो इसको हमने ऐड कर दिया पाँच लाख चौंतीस हजार छह सौ में ninety six thousand two twenty eight को ऐड करा, हमारे पास फाइनल अमाउंट आ गई छह लाख तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस। ये हमारी फाइनल अमाउंट हो गई। तो यहाँ तक तो सभी बुक्स के अंदर क्वेश्चन बिल्कुल सेम होता है। प्रॉब्लम आती है इसके आगे। अब ध्यान से मेरी बात को सुनना। यहाँ पर जो कैश डिस्काउंट दिया गया था वो दो लाख सत्तर हजार के ऊपर दिया गया था। हमें क्वेश्चन ने बोला था कि सोहन ने हाफ अमाउंट पे करी है परचेज के टाइम पर, तो हमने पांच लाख चालीस हजार का हाफ कर लिया जो कि दो लाख सत्तर हजार आ गया। तो हमने दो लाख सत्तर हजार का दो परसेंट निकाल लिया। तो अब मैं क्या बोलूं, सोहन ने परचेज के टाइम पर दो लाख सत्तर हजार की कैश पेमेंट करी होगी या फिर इस फाइनल अमाउंट का हाफ करा होगा और तीन लाख पंद्रह हजार चार सौ चौदह की पेमेंट करी होगी। अगर हम छह लाख तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लें, यानी इसका 50% कर लें, तो हमारे पास आ जाएगा 3,15,414। सोहन जब गुड्स परचेस करने गया तो मुकेश ने सोहन के लिए ये बिल तैयार कर दिया जिसका फाइनल अमाउंट आ रहा था 6,30,828। तो अब हमें यहाँ पर क्या बोलना चाहिए कि सोहन ने 2,70,000 की पेमेंट करी है या फिर 3,15,414 की पेमेंट करी है। सोहन जो है मुकेश को कितने का चेक देगा? तो देखो ये हमारा पहला ऑल्टरनेटिव हो गया जिसके अंदर हम ये सोच के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं कि सोहन जो है 3,15,414 की पेमेंट करेगा, यानी सोहन का बैंक अकाउंट 3,15,414 से कम होगा। सिंपल सी बात है ना, यहाँ पर क्वेश्चन ने बोला है हाफ अमाउंट पे करी जाएगी, तो फाइनल अमाउंट का ही तो हाफ निकालेंगे, ऐसा तो है नहीं ऊपर ही 5,40,000 का हाफ निकाल देंगे। कैश डिस्काउंट निकालने के लिए यहाँ पर हमने 5,40,000 का हाफ करा क्योंकि वो हमारी मजबूरी थी, हम बिना कैश डिस्काउंट लेस करे इस 6,30,828 के अमाउंट पे नहीं पहुंच सकते थे, तो इसीलिए ऊपर हमने 5,40,000 का हाफ करा। लेकिन जब पेमेंट की बात आएगी तो सोहन जो है मुकेश को 6,30,828 का हाफ अमाउंट पे करेगा जो कि आएगा 3,15,414, और जो बैलेंस हाफ होगा वो सोहन के लिए क्रेडिट परचेस होगा जिसे सोहन बाद में पे करेगा। तो 3,15,414 का हमारा कैश परचेज हो गया, या फिर आप बोल सकते हो बैंक परचेज हो गया, और 3,15,414 का हमारा क्रेडिट परचेज हो गया। तो ये तो एक तरीका हो गया क्वेश्चन को सॉल्व करने का, और ये तरीका मुझे ज़्यादा सही लगता है क्योंकि प्रैक्टिकल लाइफ में भी इसी तरीके से होगा। आप कोई भी सामान खरीदने जाओ, शॉपकीपर आपको हमेशा आफ्टर जीएसटी वाला प्राइस बताता है और फिर उसके बाद आप डिसाइड करते हो कि आपको इसमें से कितना पैसा पे करना है। कभी भी बिफोर जीएसटी वाले प्राइस के हिसाब से हम कैलकुलेशन नहीं करते। शॉपकीपर आपको कभी भी पहले बिफोर जीएसटी वाला प्राइस नहीं बताएगा। बिफोर जीएसटी वाला प्राइस सिर्फ बिल के अंदर लिखा होता है, लेकिन बायर जो है हमेशा आफ्टर जीएसटी वाले फाइनल प्राइस को ही देखता है। तो समझ में आ रही है आपको बात? अब देखो मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ जिस तरीके से भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कई बुक्स में वो तरीका भी दे रखा है। यहाँ पर देखो लिस्ट प्राइस हमारा 6 लाख ही है, ट्रेड डिस्काउंट 10% लेस करेंगे 5,40,000 आएगा। तो यहाँ तक तो सब कुछ सेम है। उसके बाद हमने क्या करा, यहाँ पर इस 5,40,000 को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। क्वेश्चन ने बोला था कि सोहन ने इमीडिएटली हाफ पेमेंट कर दी, तो हमें 5,40,000 के हाफ अमाउंट के ऊपर कैश डिस्काउंट निकालना है। तो हमने क्या करा, हमने पहले ही अपने इस 5,40,000 को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया और बोल दिया कि 5,40,000 का हाफ यानी 2,70,000 हमारी कैश ट्रांजेक्शन हो गई और बैलेंस जो 2,70,000 बच गया वो हमारी क्रेडिट ट्रांजेक्शन हो गई। तो यहाँ पर हमने पहले ही 5,40,000 को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब लेफ्ट साइड की जो कैलकुलेशन है ये हमारी कैश ट्रांजेक्शन है और राइट साइड की जो कैलकुलेशन है वो हमारी क्रेडिट ट्रांजेक्शन है। तो सबसे पहले अगर मैं कैश ट्रांजेक्शन की बात करूं, कैश और चेक एक ही बात है, चेक से पेमेंट करिए इसलिए हमने यहाँ पर बैंक लिख दिया। तो 2,70,000 यानी हाफ अमाउंट के ऊपर कैश डिस्काउंट लगेगा। 2,70,000 का 2% हो गया 5,400, तो 5,400 हमारा कैश डिस्काउंट आ गया। 270 में से 5,400 लेस करेंगे 2,64,600 आ जाएगा।
उसके बाद इसके ऊपर आईजीएसटी लग जाएगा अठारह परसेंट का, दो लाख चौसठ हज़ार छः सौ का अठारह परसेंट हो गया सैंतालीस हज़ार छः सौ अट्ठाईस। फिर हमने फाइनली इसमें जीएसटी को ऐड करा तो हमारा फाइनल प्राइस जो आ रहा है वो आ रहा है तीन लाख बारह हज़ार दो सौ अट्ठाईस। तो ये हमारी कैश ट्रांजैक्शन आ गई तीन लाख बारह हज़ार दो सौ अट्ठाईस। अब अगर मैं क्रेडिट वाली ट्रांजैक्शन की बात करूं तो इस दो लाख सत्तर हज़ार के ऊपर कोई भी कैश डिस्काउंट नहीं मिलेगा। कैश डिस्काउंट हमेशा कैश पेमेंट पे मिलता है। तो यहाँ पर इस दो लाख सत्तर हज़ार के ऊपर डायरेक्ट अठारह परसेंट का आईजीएसटी लग जाएगा। दो लाख सत्तर हज़ार का अठारह परसेंट करेंगे अड़तालीस हज़ार छः सौ आ जाएगा। तो ये हमारा आईजीएसटी आ गया। अब जो है हम दो लाख सत्तर हज़ार में आईजीएसटी को ऐड कर देंगे, हमारा तीन लाख अठारह हज़ार छः सौ रुपये क्रेडिट ट्रांजैक्शन का फाइनल प्राइस आ गया। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि लेफ्ट साइड वाली हमारी कैश ट्रांजैक्शन है और राइट साइड वाली हमारी क्रेडिट ट्रांजैक्शन है। इसका मतलब है कि सोहन ने परचेज के टाइम पे जो अमाउंट पे करी है वो तीन लाख बारह हजार दो सौ अट्ठाईस रुपए है और जो क्रेडिट परचेज करी है वो तीन लाख अठारह हजार छह सौ रुपए है। समझ में आ रही है आपको बात? अब अगर आप इसको ध्यान से देखो तो यहाँ तक हमने जितना भी काम किया ये सारा काम बिल्कुल सेम है, कैलकुलेशन बिल्कुल सेम है। अगर आप तीन लाख बारह हजार दो सौ अट्ठाईस और तीन लाख अठारह हजार छह सौ का ऐड करोगे तो हमारा जो टोटल आएगा वो छह लाख तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस ही आएगा, जो कि यहाँ पर आ रहा था। यहाँ पर फाइनल प्राइस छह लाख तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस आ रहा था, वहां पर भी छह लाख तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस ही आ रहा है। और अगर आप यहाँ पर जीएसटी को ऐड करोगे, सैंतालीस हजार छह सौ अट्ठाईस के आईजीएसटी और अड़तालीस हजार छह सौ के आईजीएसटी को ऐड करोगे तो आपका जो टोटल आईजीएसटी का अमाउंट आएगा वो ninety six thousand two twenty eight ही आएगा, जो कि हमारा यहाँ पर भी आ रहा था ninety six thousand two twenty eight. तो फर्क सिर्फ इतना ही है कि यहाँ पर हमने लास्ट में जाके छह लाख तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस को दो पार्ट्स में डिवाइड करा, जबकि हमने अपने दूसरे ऑल्टरनेटिव के अंदर ऊपर से ही अपने अमाउंट को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। यहाँ पर हमने पांच लाख चालीस हजार को ही दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया और बोल दिया कि हाफ पार्ट हमारा कैश ट्रांजैक्शन का है और हाफ पार्ट हमारा क्रेडिट ट्रांजैक्शन का है। तो इस वाले सॉल्यूशन में और उस वाले सॉल्यूशन में कोई भी कैलकुलेशन वाइज डिफरेंस नहीं है, सिर्फ डिफरेंस इसी बात का है कि यहाँ पर हम ये मान के चल रहे हैं कि सोहन ने जो इमीडिएट पेमेंट करी है वो तीन लाख बारह हजार दो सौ अट्ठाईस की करी है और जो क्रेडिट परचेज है वो तीन लाख अठारह हजार छह सौ की है। जबकि इस वाले सॉल्यूशन के अंदर हम बोल रहे हैं कि सबसे पहले यहाँ पर फाइनल प्राइस निकाला गया, उसके बाद इसके दो पार्ट्स करे गए। तीन लाख पंद्रह हजार चार सौ चौदह की पेमेंट सोहन ने परचेज के टाइम पर करी है और जो बैलेंस तीन लाख पंद्रह हजार चार सौ चौदह आ रहा है वो सोहन के लिए क्रेडिट परचेज है। बुक्स के अंदर दोनों ही तरीके दे रखे हैं, कई बुक्स में ये वाला तरीका दे रखा है, कई बुक्स में दूसरा वाला तरीका दे रखा है। तो वो तो आपको अपने हिसाब से ही देखना पड़ेगा कि कौन सी बुक में कौन सा वाले तरीके से क्वेश्चन सॉल्व कर रखा है। अगर मैं आपको बताऊं कि ये हमारा कैश डिस्काउंट का कौन सा केस है, तो आप यहाँ पर ध्यान से देखो, हाफ पेमेंट इमीडिएटली करिए और हाफ पेमेंट बाद में करिए। इसका मतलब है कि हमारे कैश डिस्काउंट का पार्शियली पेड वाला क्वेश्चन है। यहाँ पर जो है परचेज के टाइम पर सिर्फ पार्शियल पेमेंट करी गई है। यहाँ पर देखो ये हमारा कैश डिस्काउंट का सेकंड केस है, पार्शियली पेड वाला। अब देखो पार्शियली पेड का हमने एक और एग्जांपल देखा था, तो उस एग्जांपल और इस एग्जांपल में क्या डिफरेंस है इसको भी समझ लेते हैं। यहाँ पर देखो ये हमारा पार्शियली पेड वाला एग्जाम्पल था, जिसके अंदर सोहन जो है हमारा सेलर था और मुकेश जो है हमारा बायर था। मुकेश ने पार्शियल पेमेंट करी थी परचेज के टाइम पर, और वो जो पार्शियल पेमेंट थी उस पार्शियल पेमेंट की अमाउंट हमें क्वेश्चन नहीं बता दी थी कि बायर ने जो है परचेज के टाइम पर 96,000 की पेमेंट करी है। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन ने साफ साफ अमाउंट बता दिया कि इतना अमाउंट बायर ने परचेज के टाइम पर पे करा है। तो इसी वजह से इस क्वेश्चन के दो सॉल्यूशन नहीं बन पाए। यहाँ पर हमें किसी भी तरीके का कोई डाउट नहीं रहा कि वो पार्शियल पेमेंट कितनी थी जो बायर ने परचेज के टाइम पर पे करी थी। जबकि अभी जो हम क्वेश्चन देख रहे हैं उस क्वेश्चन के अंदर हमें बोला गया है कि बायर ने हाफ अमाउंट परचेज के टाइम पर पे करी है। हाफ अमाउंट का मतलब हो गया 50%। तो यहीं से हमारे दिमाग में ये सवाल आया कि 50% किस चीज का है। 50% हम फाइनल प्राइस का करेंगे या फिर हम स्टार्टिंग से ही 50-50% अलग-अलग करके चलेंगे। तो अगर पार्शियल पेमेंट के अंदर क्वेश्चन डायरेक्ट ही अमाउंट बता दे इस एग्जाम्पल की तरह तो, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अगर क्वेश्चन बोलते कि 50% पेमेंट इमीडिएट करी है, 40% पेमेंट इमीडिएट करी है, 60% पेमेंट इमीडिएट करी है, तो फिर दिक्कत हो जाती है कि आखिर ये 40, 50, 60% का मतलब क्या है। ये फाइनल प्राइस का 50-60% है या फिर हमें ऊपर से ही परचेज प्राइस को दो पार्ट्स में डिवाइड करना है। यहाँ पर हमने अपने पहले ऑल्टरनेटिव में क्या करा, सबसे पहले हमने फाइनल प्राइस निकाला, उसके बाद हमने उसका 50-50% करा। जबकि हमारे दूसरे ऑल्टरनेटिव में क्या हुआ, हमने जो है परचेज प्राइस को ही 50-50% में डिवाइड कर लिया और बोल दिया कि एक पार्ट हमारी कैश ट्रांजैक्शन हो गई और दूसरी पार्ट हमारी क्रेडिट ट्रांजैक्शन हो गई। तो समझ में आ रही है आपको बात? अब जनरल एंट्री तो आप पास कर लोगे, उसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर सबसे पहले अगर हम अपने पहले ऑल्टरनेटिव की जनरल एंट्री देखें तो सबसे पहले हमने विदाउट जीएसटी एंट्री पास करी है। सोहन हमारा बायर है तो बायर परचेज की एंट्री पास करेगा। परचेज की एंट्री क्या होती है हम सबको पता है, purchase account debit to bank account, और अगर क्रेडिट परचेज हो तो purchase account debit to creditor account. तो यहाँ पर सोहन ने मुकेश को अपना क्रेडिटर बना दिया। सोहन ने जो है हाफ कैश परचेज करी है और हाफ क्रेडिट परचेज करी है। तो अगर हम विदाउट जीएसटी देखें तो विदाउट जीएसटी तो क्वेश्चन हमारा यहीं पे खत्म हो जाएगा 5,34,600 पे। तो यहाँ पर हमारे इस पहले ऑल्टरनेटिव के अंदर क्या बोला गया था कि हम जो है इस फाइनल प्राइस का 50% करेंगे, यानी हम जो है 5,34,600 का 50% करेंगे। 5,34,600 का 50% कितना होता है, 2,67,300। तो हम ये बोलेंगे कि 2,67,300 की पेमेंट सोहन ने इमीडिएटली कर दी और बैलेंस 2,67,300 की सोहन ने क्रेडिट परचेज करी है। तो समझ में आ रही है आपको बात? और यहाँ पर हमारा जो परचेज प्राइस है वो कितना है, 5,40,000। ये तो मैंने आपको पहले ही बोल दिया था, सोहन और चाहे मुकेश हो दोनों अपनी परचेज सेल को 5,40,000 पर ही रिकॉर्ड करेंगे। और जो हमारा कैश डिस्काउंट है वो है 5,400। ये 5,400 का कैश डिस्काउंट सोहन के लिए इनकम बनेगा जिसे सोहन क्रेडिट करेगा। तो बस हमारी एंट्री पास हो जाएगी। परचेज अकाउंट 5,40,000, बैंक से पेमेंट करी गई है 2,67,300 की, और जो बैलेंस 50% है वो है हमारा क्रेडिट परचेज, जिसके लिए सोहन जो है मुकेश को अपना क्रेडिटर बनाएगा। तो सोहन ने मुकेश को अपना क्रेडिटर बना दिया 2,67,300 से। तो ये हमारी कैश और क्रेडिट परचेज की एंट्री पास हो गई।
अब अगर मैं डिस्काउंट रिसीव की बात करूं तो ये सोहन के लिए इनकम है जिसे सोहन ने क्रेडिट कर दिया। तो क्लियर हो गया आपको। तो ये हमारी विदाउट जीएसटी परचेज की एंट्री पास हो गई। अब अगर मैं विद जीएसटी बात करूं तो सेम ही होगा, परचेज अकाउंट डेबिट ही होगा पांच लाख चालीस हजार से, टू बैंक अकाउंट क्रेडिट होगा, टू मुकेश अकाउंट भी क्रेडिट ही होगा और टू डिस्काउंट रिसीव भी क्रेडिट ही होगा। तो यहाँ पर डिस्काउंट रिसीव के अंदर भी पांच हजार चार सौ ही आएगा, लेकिन अब जो है बैंक अकाउंट और मुकेश अकाउंट की अमाउंट बदल जाएगी क्योंकि इसके अंदर जीएसटी भी ऐड हो गया। यहाँ पर अगर हम विद जीएसटी बात करें तो विद जीएसटी हमारा फाइनल प्राइस आ रहा था छह लाख तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस, जिसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड करा और बोला कि फिफ्टी परसेंट पेमेंट सोहन ने चेक से कर दी और फिफ्टी परसेंट पेमेंट सोहन के लिए क्रेडिट परचेज है। तो तीन लाख पंद्रह हजार चार सौ चौदह से सोहन अपने बैंक अकाउंट को क्रेडिट करेगा और तीन लाख पंद्रह हजार चार सौ चौदह से सोहन अपने क्रेडिटर अकाउंट को क्रेडिट करेगा। तो यहाँ पर आ जाएगा बैंक अकाउंट क्रेडिट होगा तीन लाख पंद्रह हजार चार सौ चौदह से और क्रेडिटर अकाउंट भी क्रेडिट होगा तीन लाख पंद्रह हजार चार सौ चौदह से। अब जो डिफरेंस आ रहा है डेबिट और क्रेडिट के अंदर वो आ रहा है आईजीएसटी का। क्रेडिट में तो हमने इन दोनों अमाउंट के अंदर आईजीएसटी को ऐड कर दिया, लेकिन डेबिट में आईजीएसटी लिखना बाकी है। तो हमारा जो आईजीएसटी का अमाउंट आ रहा था वो आ रहा था ninety six thousand two twenty eight, जो कि सोहन के लिए इनपुट आईजीएसटी है। तो परचेज के टाइम पर जो जीएसटी सोहन पे करेगा वो सोहन के लिए इनपुट जीएसटी कहलाएगा। तो यहाँ पर सोहन ने ninety six thousand two twenty eight का जीएसटी पे करा था, तो इसे सोहन ने इनपुट आईजीएसटी लिख दिया और अपना असेट मान के डेबिट कर दिया। तो अब यहाँ पर हमारा डेबिट और क्रेडिट इक्वल हो गया, तो ये हमारी विद जीएसटी परचेज की एंट्री पास हो गई। तो क्लियर है। अब अगर मैं मुकेश की बात करूं तो मुकेश हमारा सेलर है, तो सेलर जो है सबसे पहले सेल की एंट्री पास करेगा। तो विदाउट जीएसटी के अंदर यहाँ पर सेल की एंट्री पास होगी bank account debit to sale account, और अगर क्रेडिट सेल है debtor account debit to sale account. यहाँ पर इसको सही कर लेना है। तो यहाँ पर जो है सोहन अकाउंट आएगा, यहाँ पर आएगा Sohan account debit to bank account debit to sales account. Cash और क्रेडिट सेल दोनों आ रही है, तो विदाउट जीएसटी जिस तरीके से कैश और क्रेडिट परचेज थी उसी तरीके से यहाँ पर कैश और क्रेडिट सेल आ जाएगी। कैश परचेज थी हमारी two lakh sixty seven thousand three hundred, कैसे निकाला था हमने? विदाउट जीएसटी हमारा फाइनल प्राइस आया था पांच लाख चौंतीस हजार छह सौ, जिसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। तो पांच लाख चौंतीस हजार छह सौ को अगर आप दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करो तो आपका आएगा two lakh sixty seven thousand three hundred. तो two lakh sixty seven thousand three hundred का यहाँ पर हमारी क्रेडिट सेल हो गई और two lakh sixty seven thousand three hundred की हमारी कैश सेल हो गई। तो मुकेश ने सोहन को अपना डेटर बना दिया और यहाँ पर जो सेल रिकॉर्ड करी जाएगी वो पांच लाख चालीस हजार से ही करी जाएगी। अब जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस मुकेश के लिए डिस्काउंट अलाउड है, यानी मुकेश का एक्सपेंस है। डिस्काउंट अलाउड कितना था? पांच हजार चार सौ। तो मुकेश ने अपने डिस्काउंट अलाउड को डेबिट कर दिया जो कि मुकेश का एक्सपेंस बनेगा। तो अब यहाँ पर डेबिट और क्रेडिट इक्वल हो गया, हमारी विदाउट जीएसटी सेल की एंट्री पास हो गई। इसमें तो कोई डाउट नहीं आपको, अभी तक इस तरीके से हम बहुत सारे क्वेश्चन देखते हुए आ चुके हैं। अब अगर मैं विद जीएसटी बात करूं तो ये बिल्कुल सेम होगा। यहाँ पर सोहन अकाउंट कर लेना इसको भी, यहाँ पर सोहन अकाउंट आएगा, Sohan account debit, bank account debit, discount allowed debit to sales account, बिल्कुल सेम है। सेल अकाउंट के अंदर पांच लाख चालीस हजार ही आएगा, डिस्काउंट अलाउड के अंदर पांच हजार चार सौ ही आएगा लेकिन यहाँ पर सोहन अकाउंट और बैंक अकाउंट की अमाउंट बदल जाएगी क्योंकि इसके अंदर जीएसटी ऐड हो जाएगा। तो हमने जो है यहाँ पर जीएसटी ऐड करने के बाद बोला था कि 3,15,414 की पेमेंट सोहन ने इमीडिएट कर दी और बैलेंस 3,15,414 सोहन का क्रेडिट परचेज है। तो यहाँ पर जो है मुकेश के लिए जो क्रेडिट सेल होगी वो होगी 3,15,414 और जो कैश सेल होगी वो भी होगी 3,15,414। सेम है, परचेज की बिल्कुल अपोजिट है। परचेज के अंदर जो क्रेडिट परचेज थी वो सेल के अंदर क्रेडिट सेल हो गई, तो बिल्कुल सेम है। अब बच गया यहाँ पर आउटपुट जीएसटी। तो मुकेश हमारा सेलर है, सेलर ने जो जीएसटी बायर से रिसीव करा है वो सेलर के लिए आउटपुट जीएसटी बनेगा। तो यहाँ पर मुकेश ने सोहन से जो जीएसटी रिसीव करा था 96,228 का, वो जीएसटी मुकेश के लिए आउटपुट जीएसटी बन गया। आउटपुट जीएसटी हमारा लाइबिलिटी होता है, तो यहाँ पर मुकेश जो है अपने आउटपुट आईजीएसटी को क्रेडिट करेगा 96,228 से। तो बस यहाँ पर हमारा डेबिट और क्रेडिट इक्वल हो गया। तो ये हमारी विद जीएसटी क्रेडिट सेल की एंट्री पास हो गई। तो क्लियर है आपको, यहाँ तक की बात समझ में आ गई। तो ये हमारा पहला अल्टरनेटिव हो गया कि इस तरीके से भी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो कुछ बुक्स के अंदर दूसरा तरीका बता रखा है। आप जरा चलते हैं अपने दूसरे तरीके पे। हमारा जो सेकंड ऑल्टरनेटिव है वो हमारा ये है, इसको हमने समझ लिया किस तरीके से इसकी कैलकुलेशन करेंगे। अब अगर मैं इसकी जनरल एंट्री की बात करूं तो इसकी जनरल एंट्री बिल्कुल सेम होगी जो अभी हम पहले करके आए, कोई भी डिफरेंस नहीं है। बस आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट और मुकेश अकाउंट को ध्यान रखना है। यहाँ पर जो है अगर हम विदाउट जीएसटी बात करें तो 2,64,600 हमारा बैंक अकाउंट बनेगा। 2,64,600 की पेमेंट सोहन ने इमीडिएट करी थी। और अगर क्रेडिट परचेज की बात करें तो यहाँ पर 2,70,000 की क्रेडिट परचेज है। यहाँ पर हम पहले विदाउट जीएसटी बात कर रहे हैं, तो विदाउट जीएसटी 2,70,000 की हमारी क्रेडिट परचेज आ जाएगी। इसी तरीके से सेम सेल के केस में भी होगा। यहाँ पर इसको सोहन अकाउंट कर लेना, यहाँ पर भी सोहन अकाउंट आएगा, इसको सही कर लेना। तो अगर हम विदाउट जीएसटी सेल की एंट्री की बात करें तो क्रेडिट सेल होगी यहाँ पर 2,70,000 और कैश सेल होगी यहाँ पर 2,64,600। तो समझ में आ रही है आपको बात? बस इतना ही डिफरेंस है, बाकी एंट्री सेम है वही पिछले वाले ऑल्टरनेटिव की तरह। अब अगर हम विद जीएसटी बात करें तो विद जीएसटी जो क्रेडिट परचेज होगी वो होगी 3,18,600। यहाँ पर 3,18,600 हमारी क्रेडिट परचेज थी और कैश परचेज थी 3,12,228। तो यहाँ पर सोहन ने जीएसटी ऐड करने के बाद बैंक को क्रेडिट करा 3,12,228 से और मुकेश अकाउंट को क्रेडिट करा 3,18,600 से। सेम वही सेल के केस में भी होगा। मुकेश जो है अपने डेटर को डेबिट करेगा 3,18,600 से, जो कि मुकेश की क्रेडिट सेल कहलाएगी, और बैंक अकाउंट को डेबिट करेगा 3,12,228 से, जो कि मुकेश की कैश सेल कहलाएगी। तो समझ में आ रही है आपको बात? बाकी सब कुछ सेम है, कोई भी अलग बात नहीं है। तो ये हमारे एक ही क्वेश्चन के दो अल्टरनेटिव सॉल्यूशन हो गए। अब कौन सा सॉल्यूशन आप एग्जाम में करोगे वो आपको देखना पड़ेगा, आपको अपनी बुक्स के अंदर चेक करना पड़ेगा। अलग अलग बुक्स में अलग अलग सॉल्यूशन दे रखे हैं, तो आप जो है एक बार देख जरूर लेना कि आपकी बुक्स में कौन सा सॉल्यूशन दे रखा है। तो समझ में आ रही है आपको बात? तो ये हमारा कैश डिस्काउंट और क्रेडिट डिस्काउंट वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब हम चलेंगे अपने जीएसटी के एक नए टॉपिक के ऊपर, जो कि है रिवर्सल ऑफ जीएसटी।